नमस्कार सभी भायों को तो हमारे सामने खड़ी है निव जनरेशन इसकोर्पियो आलकि यह जो इसकोर्पियो वो कैमोप्लै से कवर की गई लेकिन आगे हमें इसके कुछ रेंटिक इमेज़िस भी दिखाएंगे तो वीडियो को लाज तक जरूर देखना फ्रेंट लूक की ब बात करें जिसके आपको प्रोजेक्टर फोगलेंब और फोगलेंब के साथ ही शी सेप के अंदर आपको LED डिये गए हैं वहीं निव जनरेशन इसकोर्पियो के अंदर आपको महिंद्रा 18 इसके डाइमड कट अलोविज ओपर करने वाली है इसके रेंडर इमेज़ की बात कर अब आप देख सकते हैं इसका जो प्रेंट लूग कापी हद्द की परकार का रहेगा और इसके फोटो के क्रिडिट यूटूब से नहीं अपडेट वह यह है कि हाली में निव जनरेशन इसकोर्पियों के साथ ती जो करेंट जनरेशन इसकोर्पियों उसे भी टैस्ट करते वह देखा किया है कैमोफले से कवर किये वह है यानकि निव जनरेशन इसकोर्पियों लॉन्स होने के बाद भी महिंद्रा जो पुरन वाले इसकोर्पियों उसे फैसलिट देखे उससे साथ चेल करने वाली है उससे डिस कंटिन्यू नहीं करेगी क्योंकि जो करेंट इसकोर कई लोगों को पसंद आ सुकी हैं इसको देखते वेएट जो महिंद्रा नूरमल संरूप मिन्स की बाद कर का सथ ज्यादा प्रीमियम और कहीं ज्यादा लकजरी रहने वाला है इसके अंदर आपको कहीं सारे प्रीमियम फीचेज भी उपर किये जाएंगे जैसे कि करेंट जेनरेशन आपको इसकोर्पी उक अंदर जो फीचेज नहीं मिलती है जहोगी पुछ इसके अंदर आपको संदूरूप भी बताई दिया है और मेंदर की कार कनेटेट टेक्नलोजी भी निव चर्नेशन इसकोर्पी उपर की जाने वाली है जो कि इसके टोप मोडल के अंदर देखने को मिलेगी जो करेंट इसकोर्पी है वो साइज के अंदर थोड़ी सोटी बले हो लेकिन जो निव जनेशन इसकोर्पी आएगी वो ज्यादा बड़ी रहने वाली जिसके अंदर आपको ज्यादा कैबिन इंस्पेस भी देखना को मिलेगा इसकी जो लैंट है वो भी ज्यादा रहेगी इसके अंदर आपको फ्लैट बोटम इस्टेरिंग वील देखना को मिल जाएगी और सेमी डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कलस्टर दिया गया है तो अकर आपको हमारी वीडियो अच्छे लगी तो वीडियो को लाइक करें और हमारे यूट्यूब चैनल कार्ट डाई को सब्स